दोस्तो आप लोग देख रहे हैं आपका अपना प्यारा से चैनल अमर सक्षेना फिनिक्स क्लासेज और मैं हूँ अमर सक्षेना आज हम लोग हाईजेन वर्ग अनिस्चित्ता सिधान के बारे में जानेंगे कहता है हाईजेन वर्ग अनिस्चित्ता सिधान को लिखे किस एंसर में कहता है हमारा किसी कान की गती से संबंधित दो सयुगमी रासियों के एक साथ मापने में अनिश्चितताओ का गुनन फल कभी भी H.2.5 से कम नहीं होता है करा है कि किसी कन की गती से सम्बंदित यदि कोई कन गती सील हो तो उससे सम्बंदित दो सयुगमी रासि दो सयुगमी रासि में हमारा एक स्थिती और दूसरा सम्बंदित आता है दो सयुगमी रासियों के एक साथ मापने में यदि उसकी स्थिती और सम्बंदित को एक साथ मापने जाए तो अनिस्चित्ताओं का अब्नन्फल तो उनका अब्नन्फल जो होता है कभी भी H बटे टू पाई से कम नहीं होता है कतार माना कि किसी कान का X अप्छित की दिशा में इस्थिती डेल्टा X तथा संबेग डेल्टा P हो तो हाईजेर्वर्ग के अनिस्चित्ता सिधान से डेल्टा X into डेल्टा P greater than or equal to H बटे टू पाई कता है कि डेल्टा X और डेल्टा P का मान जो होगा हमेशा H बटे टू पाई से अधिक होगा ये जो हमारा है डेल्टा X और डेल्टा P ये दोनों गुनंफल है कता है जहां H पलांक निया तांक है कता है यदि H बटे टू पाई को H कट के रूप में निरूपित किया जाए तो डेल्टा X into डेल्टा P greater than or equal to H कट जहां H कट बड़ाबर H बटे टू पाई काता है इस समीकरन से अस्पस्ट है कि किसी कान के इस्थिती की अनिस्चितता डेल्टा X को कम करने पर उसके संबेग की अनिस्चितता डेल्टा P का मान बढ़ जाता है इस समीकरन में अगर हम किसी एक का मान कम करते हैं तो दूसरे का मान बढ़ जाता है अगर डेल्टा एक्स का मान कम करते हैं तो डेल्टा पी का मान बढ़ जाता है अर्था यदि इस्थिती को सुधता से मापा जाए तो संबेग के मापन में सुधता कम हो जाता है काता है कि अगर इस्थिती को सुधता से मापा जाए तो संबेग के मापन में सुधता कम हो जाता है ठीक इसके विप्रेट अगर होगा अगर संबेग को सुधता से मापा जाए तो इस्थिती के मापन में सुधता कम हो जाता है ये जो हमारा है ये हाईजेरवर्क का अनिस्थितता सिधात है दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक करें सब्सक्राइब करें और अन्हें दोस्तों साथ सेर करें